Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ गणपति बप्पा की बहुत ही फेवरेट मिठाई मोदक, जो आज से आप सबकी भी फेवरेट होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कप डेसिकेटेड नारियल लिया है और चार से पाँच चम्मच मैंने यहाँ पे चीनी लिया है। आठ से दस मैंने यहाँ पे बादाम लिए हैं और पाँच से छः काजू लिए हैं। इनको मैंने घी में थोड़ा सा रोस्ट कर लिया था और साथ में दोस्तों मैंने यहाँ पे लिए दो हरी इलायची और इन सबको हम जो है एक बार मिक्सी के जार में अच्छे से चला लेंगे ताकि इन सब का जो है एक पाउडर बन जाए। तो इस तरह से हम जो है इनको एक बार चला के इनको पीस लेंगे। तो ये जो हमारा सारा मिक्सचर है वो अच्छे से रेडी हो चुका है दोस्तों। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है, उस पर मैंने डाल दिया है एक कप दूध। तो ये दोस्तों बॉयल दूध है और फुल क्रीम दूध है। इस पे मैंने डाल दिया है आधा कप मिल्क पाउडर। तो कोई सा भी ब्रांड का आप मिल्क पाउडर ले सकते हैं। और इस पे मैंने डाल दिया है चार से पाँच चम्मच घी और इन सबको हम जो है चम्मच से अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अभी मैंने जो है गैस की फ्लेम को ऑन नहीं किया है दोस्तों। तो पहले हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब मैंने यहाँ पे जो है गैस की फ्लेम को ऑन कर लिया है। तो फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे दोस्तों और दो से तीन मिनट इसको अच्छे से पकाएंगे ताकि इसमें एक अच्छा सा बॉयल आ जाए और ये थोड़ा सा गाढ़ा भी हो जाए। तो बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है क्योंकि हमने इसमें जो है मिल्क पाउडर ऐड किया है और चीनी भी हमारी अच्छे से घुल जाती है। तो अच्छा सा बॉयल आ गया है दोस्तों। अब जो मैंने मिक्सचर यहाँ पे पीसा था उसको मैंने इसमें ऐड कर दिया है। फ्लेम को हम इस समय लो कर देंगे और मिक्सचर को अच्छे से पीसेंगे। बहुत जल्दी जो है ये गाढ़ा हो जाता है। तो इस तरह से हम इसको दो से तीन मिनट चलाएंगे और धीरे धीरे जो है ये एक से दो मिनट में गाढ़ा होना शुरू हो जाता है और इस तरह से ये एक डो का शेप लेना शुरू कर देता है। तो बहुत ज़्यादा भी हमें इसे गाढ़ा पकाना नहीं है। तो हमारा जो ये मिक्सचर है वो बन के रेडी है दोस्तों। तो इसको मैं जो है अभी तीन पार्ट में डिवाइड कर दूंगी। तो आधा मैंने इसको निकाल दिया है। यहाँ पे दोस्तों मैंने ऑरेंज कलर का फूड कलर यूज किया है। तो इसको थोड़ा सा हम कलरफुल बनाएंगे। आप इसको वैसे एक ही कलर में भी बना सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे जो है आप इसकी जगह पे केसर का यूज भी कर सकते हैं। तो इसको हम साइड रख देंगे और बाकी जो दो पार्ट है उसमें एक पार्ट में मैंने जो है लेमन येलो कलर मिलाया है। इसको भी हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर देंगे।
और एक पार्ट को जो है मैं इसी कलर में रखूँगी। तो बापा के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा कलरफुल अच्छा लगता है। जब भी कोई फेस्टिवल होता है तो उसमें कलरफुल चीज़ें जो हैं वो अच्छी लगती हैं। अब हाथों में हम इस तरह से थोड़ा सा घी लगा देंगे और मोल्ड पे भी थोड़ा सा घी लगा देंगे। तो सिर्फ एक ही बार हमको मोल्ड पे घी लगाना है और सारे कलर की जो है मैंने छोटी-छोटी गोलियाँ बना के रख दी हैं। दोस्तों, यहाँ पे मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आती है तो लाइक, शेयर और अपने प्यारे प्यारे कमेंट मुझे ज़रूर दीजिए। तो दोस्तों, मोदक को हम जो मोदक का जो ये सांचा है उसको हम इस तरह से मोल्ड को बंद कर देंगे। उसके अंदर मैंने थोड़ा सा रोज़ पेटल और कुछ बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं और फिर इस तरह से अलग-अलग कलर की जो ये गोलियां हैं उनको मैंने डाल दिया है। हाथों से अच्छे से उंगलियों से हम इस तरह से प्रेस कर देंगे ताकि जो है वो सांचे में नीचे तक अच्छे से फिट हो जाए। और फिर इस तरह से खोल देंगे और बहुत इजीली जो है हमारा मोदक वो निकल जाता है, बिल्कुल भी जो है उस पर चिपकता नहीं है। तो इस तरह से हम सारे ही मोदक को बना देंगे और उंगलियों से अच्छे से प्रेस करते हुए हम उसको रखेंगे। तो ये मोदक हमारे जो हैं सभी रेडी हैं। और अब हम लगाएंगे बप्पा को इसका भोग। तो इस तरह से मैंने अलग-अलग कलर से जो है बप्पा के मोदक बनाए हैं, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट हैं। दोस्तों, एक बार आप ज़रूर ट्राई करिए, बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाते हैं। Thank you so much दोस्तों मेरी वीडियो को वॉच करने के लिए, मुझे अपना प्यार और सपोर्ट देने के लिए, और आगे भी इसी तरह से अपना प्यार और सपोर्ट आप मुझे देते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा प्रणाम। गणपति बप्पा।